हेलो बच्चों, मैं matric Guru Manoj sir, Manoj academy Benipatti में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और पूरी मन लगाकर अपनी मैट्रिक परीक्षा 2024 की तैयारी में लगे होंगे। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अभी हम लोग समांतर श्रेणी के कुछ प्रश्नों को देखते हैं। योगफल संबंधी प्रश्न का अध्ययन हम लोग इससे पहले किए थे, उसमें से सिर्फ कुछ प्रश्न बच चुका था, उसका अध्ययन हम आगे कर रहे हैं। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा पांचवा प्रश्न है NCERT। ये जो हमारा NCERT का गणित है, इसी से हम लोग अभी अध्ययन कर रहे हैं। हमारा पांचवा प्रश्न है, कह रहा है कि किसी एपी का प्रथम पद पाँच, अंतिम पद पैंतालीस और योगफल कितना है? योगफल 400 है। तो इस एपी का पदों की संख्या और एपी का सार्वांतर ज्ञात करें। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, हम लोगों को यहाँ क्या दिया हुआ है? हम लोगों को यहाँ दिया हुआ है, यहाँ हम लोगों को दिया हुआ है इस एपी का प्रथम पद ए कितना है? पाँच है, और अंतिम पद टी एन या इसे हम ए एन भी कहते हैं, हम लोग कितना है? पैंतालीस है। और एपी का योगफल हम लोग को कितना दिया हुआ है? चार सौ दिया हुआ है। तो हम लोगों से मेरे प्यारे बच्चों क्या पूछ रहा है, इस एपी में पदों की संख्या कितनी होगी? कहने का मतलब एन का मान व्हाट और सार्वांतर का मान क्या होगा, डी का मान भी हम लोगों से पूछ रहा है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग सूत्र पढ़े हैं यूपी के यू एपी के योगफल से संबंधी, तो सूत्र से सूत्र से हम लोग बनाते हैं एस एन बराबर हम लोगों का सूत्र होता है एन बट्टा टू और प्रथम पद प्लस अंतिम पद। मेरे प्यारे बच्चों, एस एन का मान हम लोगों को कितना दिया हुआ है? एस एन का मान हम लोगों को चार सौ दिया हुआ है। एस एन का मान हम लोगों का चार सौ है। एन का मान हमें ज्ञात करना है और प्रथम पद हम लोगों का कितना है? प्रथम पद पाँच और प्लस अंतिम पद हम लोगों का कितना है? पैंतालीस। अंतिम पद हम लोगों का पैंतालीस है। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग इसको जब आगे बढ़ाते हैं, चार सौ इधर हो गया एन बट्टा टू, और जब पैंतालीस में हम लोग पाँच जोड़ेंगे तो होगा कितना? पचास। इससे इसको जब हम लोग काटेंगे तो पच्चीस अंक से कटेगा।
ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, जब हम लोग इसको 400 बराबर इधर क्या होगा, एन गुने पच्चीस, तो इसीलिए एन का मान हम लोग का कितना हो जाएगा, 400 में हम लोग को 25 से भाग देना पड़ेगा। इसको काटेंगे तो 16 मरतबे हम लोगों को कटेगा। कहने का मतलब ये हुआ कि इस एपी में कुल पदों की संख्या कितनी है, 16 है। अब मेरे प्यारे बच्चों, हम लोगों को क्या करा है, इस एपी का सार्वांतर भी ज्ञात करनी है। तो यहाँ हम लोगों को दिया हुआ है, हम लोग को टी एन कितना दिया हुआ है मेरे प्यारे बच्चों, 45। तो हम लोग तो जानते हैं टी एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. इतना बराबर हम लोग को यहाँ क्या कितना है, इतना बराबर हम लोगों को 45 है। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ प्रथम पद का मान क्या हुआ, पाँच, एन का मान अभी ज्ञात किया हम लोग सोलह माइनस वन, और डी का मान ज्ञात करना है इधर पैंतालीस। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग पाँच को उधर ले जाएंगे, इधर सोलह में से एक जाएगा तो पंद्रह डी बराबर पैंतालीस माइनस पाँच, तो कितना हो गया, पंद्रह डी बराबर सॉरी पैंतालीस पाँच चालीस। तो इसीलिए डी बराबर चालीस बटा में पंद्रह, पाँच पंद्रह आठ पंचे चालीस। तो मेरे प्यारे बच्चों आठ बटा तीन। तो हम लिख सकते हैं यहाँ इस एपी में पदों की संख्या एन का मान सोलह और सार्वंतर का मान आठ बटे तीन, यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। इस एपी में कुल पदों की संख्या कितनी है, इस एपी में कुल पदों की संख्या सोलह और सार्वांतर का मान कितना है, आठ बटे तीन है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हम लोगों को क्या कह रहा है, चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग का अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न हम लोगों से कह रहा है कि किसी एपी के प्रथम और अंतिम पद क्रमशः दिया हुआ है और उस एपी का सार्व अंतर भी हमें ज्ञात है, तो पदों कितने पद होंगे, मतलब एन का मान हमें ज्ञात करना है, पदों की संख्या ज्ञात करना है और इसका योगफल क्या होगा ये भी हमें ज्ञात करना है, इसका योगफल क्या होगा ये भी ज्ञात करें। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग उसे क्या पूछ रहा है कि किसी एपी का प्रथम पद और अंतिम पद कितना कितना है, तो सत्रह और तीन सौ पचास है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ हम लिख सकते हैं, हम लोग को दिया क्या है, प्रथम पद, प्रथम पद को हम लोग ए से सूचित करते हैं और ये हम लोगों का कितना है, सत्रह है। और हम लोगों को अंतिम पद कितना दिया हुआ है, इस एपी का अंतिम पद हम लोगों को कितना दिया, तीन सौ पचास दिया हुआ है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, टी एन हम लोगों के पास कितना है, टी एन तीन सौ पचास है। और सार्वंतर भी हम लोगों को दिया हुआ है, सार्वंतर कितना, नौ दिया हुआ है। तो हम लोगों से क्या पूछ रहा है, कितना पद होगा मेरे प्यारे बच्चों, हम लोगों से क्या एन का मान हम लोगों से पूछ रहा है। और फिर क्या पूछ रहा है, योगफल, योगफल मतलब एस एन, एस एन बराबर भी व्हाट है मेरे प्यारे बच्चों। तो यहाँ हम लोग चलिए हम लोग टी एन के सूत्र पे एन का मान ज्ञात कर लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। सूत्र से हम लोग जानते हैं टी एन बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D, A plus N minus one into D. तो मेरे प्यारे बच्चों टी एन का मान हम लोगों को कितना है, तीन सौ पचास बराबर ए का मान हम लोगों को कितना है, ए का मान हम लोगों को दिया हुआ है सत्रह, एन का मान हमें ज्ञात करना है और मेरे प्यारे बच्चों हमें डी का मान कितना है, नाइन है। अब इसको जब हम लोग आगे बढ़ाएंगे तो हम लोग का क्या होगा, चलिए मेरे प्यारे बच्चों तीन सौ पचास सत्रह को जब इस साइड लाएंगे तो घटा हो जाएगी और चूंकि डी गुना में है तो इस साइड ले जाएंगे तो भाग में हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों हम लोगों को कितना बचेगा, एन माइनस वन, हम लोगों को कितना बचेगा उधर, एन माइनस वन। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों तीन सौ पचास में से हम लोग सत्रह घटाएंगे तो हम लोग को हो जाएगा तीन सौ तैंतीस बटा में नौ और इधर एन माइनस वन। तो मेरे प्यारे बच्चों जब इसको हम लोग काटेंगे कितना मरतबे कटेगा हम लोग, नौतिया नतिया सत्ताईस, नतिया सत्ताईस, तीन मरतबे, और तैंतीस में से छः, नौ सत्ते तिरसठ, नौ सत्ते तिरसठ, इधर कितना बच गया एन माइनस वन। तो मेरे प्यारे बच्चों सैंतीस में एक को हम लोग जोड़ देंगे होगा एन, तो इसीलिए एन बराबर हम लोगों का कितना हो जाएगा, एन बराबर हम लोगों का हो जाएगा अड़तीस। अर्थात इस एपी में कुल पदों की संख्या अड़तीस है। अब फिर हम लोगों से क्या पूछ रहा है, यहाँ हम लोगों से पूछ क्या रहा है कि इस एपी में कुल योगफल कितना है। तो चलिए हम लोग योगफल निकालते हैं। मेरे प्यारे बच्चों जब तक आप सूत्र नहीं याद कीजिएगा गणित के प्रश्नों को आप हल नहीं कर सकते हैं। एस एन बराबर क्या सूत्र आता है, एन बट्टा टू इंटू पहला पद प्लस अंतिम पद। यहाँ एन का मान हम लोग का अड़तीस है बट्टे में दो। मेरे प्यारे बच्चों पहला पद यहाँ हम लोगों को कितना है, पहला पद हम लोगों का सत्रह है।
और अंतिम पद हम लोग का कितना है? तीन सौ पचास। इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा? उन्नीस। और इसमें जोड़ेंगे तो तीन उनहत्तर सौ तिहत्तर। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोगों को क्या निकला? यहाँ हम लोग लिख सकते हैं, अतः इस एपी में एन का मान अड़तीस और एस एन का मान उनहत्तर तिहत्तर, यही दोनों हम लोगों का आंसर हो जाएगा। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न हम लोगों से क्या कह रहा है? अगला प्रश्न मेरे प्यारे बच्चों हम लोगों से कह रहा है कि एक एपी के 22 पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसका डी और बाईसवां पद दिया हुआ है। मेरे प्यारे बच्चों, हमें यहाँ क्या सब दिया हुआ है? यहाँ हम लोगों को दिया हुआ है, यहाँ हम लोगों को एन का मान कह रहा है 22, 22 पदों का योग ज्ञात करें। डी का मान हम लोगों को कितना दिया हुआ है? सात, और टी बाईस। बाईसवां पद मेरे प्यारे बच्चों कितना है हम लोगों का? एक सौ उनचास। तो इसे हम आगे बढ़ा सकते हैं, ए प्लस इक्कीस डी बराबर कितना होगा? एक सौ उनचास। तो इसीलिए हम ए का मान ज्ञात कर लेंगे, एक सौ उनचास माइनस इक्कीस डी। अब मेरे प्यारे बच्चों हम लोग यहाँ डी का मान रखते हैं, तो एक सौ उनचास घटे इक्कीस गुने सात, तो कितना हो जाएगा? एक सौ उनचास घटे इक्कीस को जब हम लोग सात से गुना करें तो सात एक सात, सात को जब दो से गुना सात दूना चौदह, हाथ में एक। मेरे प्यारे बच्चों एक सौ उनचास में से जब हम लोग एक सौ सैंतालीस को घटाएंगे तो हम लोग को बचेगा दो। इस एपी का प्रथम पद कितना होगा हम लोग को? दो। अब चलिए हम लोगों से क्या पूछ रहा है? हम लोगों से पूछ रहा है कि 22 पदों का योग ज्ञात करें। अतः एपी के 22 पदों का योगफल एस बाईस बराबर मेरे प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा? बाईस बट्टा टू इंटू प्रथम पद और बाईसवां पद, इसको काट देंगे तो ग्यारह। प्रथम पद कितना निकला हम लोगों का? दो निकला, और बाईसवां पद कितना है? एक सौ उनचास। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ ग्यारह गुने क्या हो गया एक सौ उनचास में एक सौ इक्यावन। अब ग्यारह को एक सौ इक्यावन से गुणा करेंगे तो एक सौ इक्यावन फिर एक सौ इक्यावन, हम लोग का कितना हो जाएगा? एक छः छः एक। यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा। कहने का मतलब ये हुआ कि इस एपी के प्रथम 22 पदों का योगफल, इस एपी के प्रथम 22 पदों का योगफल कितना है? सोलह सौ इकसठ है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, एक प्रश्न और हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न हम लोगों से क्या कह रहा है? अगला प्रश्न हम लोगों से कह रहा है, एक एपी के प्रथम इक्यावन पदों का योग ज्ञात कीजिए, जिसमें दूसरा और तीसरा पद हमें दिया हुआ है। मेरे प्यारे बच्चों, हमें दूसरा पद कितना दिया हुआ है? यहाँ हम लोगों को टी टू दूसरा पद कितना है? चौदह दिया हुआ है। तो इसे हम लिख सकते हैं ए प्लस डी बराबर चौदह, समीकरण इसको एक मान लेते इसी तरह हमें क्या दिया, तीसरा पद कितना है? अट्ठारह है। तो टी थ्री क्या दिया हुआ है? तीसरा पद अट्ठारह। तो इसे हम लिख सकते हैं ए प्लस टू डी बराबर अट्ठारह। अब हम लोग समीकरण एक और दो का उपयोग करके, हम लोग समीकरण एक और दो का उपयोग करके ए और डी का मान ज्ञात कर लेते हैं। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ाएंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, चलिए यहाँ समीकरण दो से एक, दो से एक को घटाने पर समीकरण दो में से एक को घटाते हैं, क्या है? ए प्लस टू डी बराबर अठारह, ए प्लस डी बराबर चौदह। तो मेरे प्यारे बच्चों, जब घटाव की क्रिया होगी तो घट जाएगा, घटाना पड़ेगा, ए से एक कट जाएगा, टू डी में से एक डी घटा तो डी, अट्ठारह में से चौदह को घटाएंगे तो चार। तो सार्वांतर का मान हम लोग को कितना निकला? इतना। अब चलिए हम लोग समीकरण एक से, समीकरण एक से हम लोग ए का मान ज्ञात करेंगे तो कितना है हम लोगों का समीकरण? ए प्लस डी बराबर चौदह। तो मेरे प्यारे बच्चों, इसीलिए ए का मान क्या हो जाएगा? ए का मान हो जाएगा, हम लोग चौदह में से डी को घटा देंगे, तो यहाँ हम लोगों का चौदह, डी कितना हम लोग का निकला है? चार, तो चार घटाएंगे तो हम लोग का कितना बच जाएगा? चौदह में से चार जाएगा दस। तो यहाँ हम लोग एपी का प्रथम पद और सार्वांतर ज्ञात कर लिए, तो हम लोगों को क्या कर रहा है? इस एपी के इक्यावन पदों का यह ज्ञात। तो अब मेरे प्यारे बच्चों, हम लोगों से क्या पूछ रहे हैं? हम लोगों से पूछ रहा है एपी के प्रथम इक्यावन पदों का योगफल एस इक्यावन बराबर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों? हो जाता है, हो जाएगा हम लोगों को इक्यावन पद है तो इक्यावन बटे में two into two A plus इक्यावन minus one into D. N का मान मेरे प्यारे बच्चों यहाँ इक्यावन है, तो यहाँ क्या हो जाएगा इक्यावन बटे में टू इंटू टू गुने ए का मान हम लोग का कितना है, ए का मान हम लोगों का दस है, तो दस प्लस पचास, इक्यावन में से एक घटाएंगे तो पचास होगा। और डी का मान मेरे प्यारे बच्चों कितना हम लोगों का है, डी का मान हम लोग को चार निकला है, तो चार। यहाँ हम लोग है इक्यावन बट्टा टू, दस दूना बीस, और पचास को जब चार सौ गुणा करेंगे तो दो सौ हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा मेरे बच्चे प्यारे बच्चों, इक्यावन बट्टा दो, और जब दो सौ में दो सौ, दो सौ में जब हम लोग बीस को जोड़ते हैं तो दो सौ बीस, इससे इसको हम लोग काटेंगे, हम लोग को मेरे प्यारे बच्चों कितना हो जाएगा एक सौ दस। अब इक्यावन को हम लोग जब एक सौ दस से गुना करते हैं, इक्यावन को हम लोग मेरे प्यारे बच्चों हम लोग इक्यावन को जब लोग इक्यावन को जब हम लोग एक सौ दस से गुना करते हैं तो कितना हो जाएगा, एक पाँच एक छः छः एक और एक जीरो, यही होगा। गुना करके तो यही होना चाहिए, इक्यावन इक्यावन, ओ सॉरी ये नहीं होगा, सॉरी गलत हो गया। एक सौ दस से गुना करेंगे तो हो जाएगा पाँच छः एक जीरो, हम लोगों का आंसर हो जाएगा छप्पन सौ दस। हम लोग का आंसर होगा छप्पन सौ दस। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हम लोगों का क्या कह रहा है? अगला प्रश्न हम लोगों को कह रहा है, यदि किसी एपी के प्रथम सत्रह पदों का योगफल उनचास और प्रथम सत, सात पदों का योगफल उनचास प्रथम सात पदों का योगफल उनचास और प्रथम सत्रह पदों का योगफल दो सौ नवासी है, तो इस एपी के एन पदों का योगफल कितना होगा? इस एपी के एन पदों का योगफल कितना होगा? चलिए मेरे प्यारे बच्चों हम लोग बनाते हैं। सवाल हम लोगों को क्या कर रहा है, प्रश्न से हम लोग आ जाते हैं। प्रश्न हम लोगों को क्या कर रहा है, प्रथम सा, सात पदों को एस सात हम लोग को कितना दिया हुआ है, एस सात हम लोग को उनचास दिया हुआ है, तो क्या हो जाएगा सात बट्टा two into two A plus सात माइनस वन इंटू डी इतना बराबर कितना उनचास। तो मेरे प्यारे बच्चों इधर क्या हो गया, सात बट्टा two two A plus four D इतना बराबर क्या हो जाएगा उनचास। सात बट्टा दो, इस दोनों में से दो कॉमन ले लेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों हम लोग ना ए प्लस थ्री डी तीन दूना छः बराबर उनचास, दो से दो को काट देंगे तो मेरे प्यारे बच्चों ए प्लस थ्री डी बराबर उनचास, और इस सात को हम लोग उस साइड ले चलते हैं, चूँकि यहाँ गुना में है तो यहाँ बट्टा में हो जाएगा, इसको काटेंगे तो मेरे प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, ए प्लस थ्री डी हम लोग को कितना निकलेगा सात, तो ए का मान कितना हो जाएगा सात माइनस थ्री डी, इसे हम समीकरण एक मान लेते हैं। इसी तरह मेरे प्यारे बच्चों हम लोग को एक और क्या दिया हुआ है, एक दिया हुआ है कि एपी के प्रथम सत्रह पदों का योगफल दो सौ नवासी है। तो पुनः हम लोग प्रश्न से लिख सकते हैं, पुनः प्रश्न से हम लोग क्या लिख सकते हैं, एस सत्रह, सत्रह पदों का योगफल दो सौ नवासी। तो मेरे प्यारे बच्चों हम लोग इसको जब आगे बढ़ाते हैं तो क्या हो जाएगा, एन का मान सत्रह है तो सत्रह बट्टा two into two A plus N minus one into D इतना बराबर दो सौ नवासी हो जाएगा। फिर आगे सत्रह बट्टा टू और यहाँ एन का मान हम लोग कितना, एन का मान हम लोग, एन का मान कितना है सत्रह। मेरे प्यारे बच्चों हम लोग अब इसको आगे बढ़ाते हैं तो क्या हो जाएगा, टू ए प्लस सोलह डी बराबर दो सौ नवासी, दो सौ नवासी। मेरे प्यारे बच्चों, इसको आगे बढ़ाएंगे तो सत्रह बटे में टू इंटू दो हम लोग कॉमन ले लेते हैं, यहाँ यहाँ दो हम लोग कॉमन ले लेते हैं, तो हम लोग को क्या बचेगा, ए प्लस आठ दूना सोलह, आठ डी और दो सौ नवासी। इससे इसको हम काट लेते हैं और सत्रह को उस साइड ले चलते हैं, तो हो जाएगा ए प्लस आठ डी बराबर दो सौ नवासी बटा में सत्रह। जब हम लोग इसको काटेंगे तो सत्रह मरतबे कट जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, इधर ए प्लस आठ डी बराबर हम लोग कितना बचेगा, सत्रह बच गया। अब हम लोग समीकरण एक से समीकरण एक से ए बराबर सात माइनस थ्री डी यहाँ हम लोग रख देते हैं। हम लोग क्या रख सकते हैं कमन, सात माइनस थ्री डी आप प्लस आठ डी बराबर कितना हो गया, सत्रह। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ लिख सकते हैं हम लोग सात डी बराबर हम लोगों का कितना हुआ, सॉरी सॉरी यहाँ हम लोगों का हो जाएगा आठ में से तीन घटेगा तो पाँच डी, इधर सत्रह माइनस सात, तो पाँच डी बराबर हम लोगों को दस बचेगा। इसीलिए डी का मान यहाँ क्या हो जाएगा हम लोग को दस बटे में दो, काट देंगे पाँच। अब चलिए मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग डी का मान निकालते हैं। तो डी का मान हम लोग क्या निकालेंगे, हम लोग को ए कितना है, ए बराबर है सात माइनस थ्री डी, ए बराबर कितना है सात माइनस थ्री डी, ए में रखेंगे। समीकरण एक से ए बराबर सात माइनस थ्री डी, तो सात माइनस थ्री गुने दो, तो सात माइनस तीन दूना छः बराबर कितना निकला हम लोग का, एक। मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग मान रखे ए बराबर सात माइनस थ्री डी, डी का मान हम लोग को कितना निकला था पाँच, तो हम लोग उसको रखे, तो हम लोगों को ए का मान कितना निकला एक। अब हम लोगों को क्या पूछ रहा है, अब हम लोगों को पूछ रहा है एन पदों का। अतः इस एपी के एन पदों का योगफल एस एन बराबर एन बट्टा two into two A plus N minus one into D. तो मेरे प्यारे बच्चों एन का मान तो एन है, टू ए का मान कितना एक निकला, फिर एन माइनस वन और डी का मान हम लोगों को कितना निकला है, दो निकला है। क्या हो जाएगा एन बट्टा दो इंटू टू प्लस दो से गुना करेंगे टू एन माइनस टू, दो से दो कट जाएगा तो जाएगा एन बट्टा दो गुने टू एन, दो से दो फिर काटेंगे तो एन गुने एन क्या हो जाएगा एन स्क्वायर। मेरे प्यारे बच्चों हम लोग का आंसर कितना निकला एन स्क्वायर। इस एपी के कुल पदों का योगफल एन पदों का योगफल एन स्क्वायर के बराबर होता है। आज के लिए इतना ही। आप लोग घर पे मन लगा के पढ़ते रहिए। अब तक के लिए जय हिंद। स्टॉप।